नमस्कार दोस्तों, IT exam Guruji YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। अपन यूनिट फाइव डेडलॉक पढ़ रहे हैं और आज उसका सेकंड लास्ट लेक्चर समझ लो इसको, क्योंकि इसके बाद एक छोटा सा छोटे छोटे टॉपिक का एक वीडियो और बनाऊंगा। तो आज हम इसमें देखिए, इससे पहले हम क्या पढ़ चुके हैं, डेडलॉक क्या होता है, रिसोर्सेज क्या होते हैं, रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ क्या होते हैं, सर्किल, स्क्वायर, एजेस, ठीक है, वो किस चीज़ को क्या डिनोट करती है वो पढ़ लिए। फिर डेडलॉक, डेडलॉक को डील करने के लिए जो चार स्ट्रेटजी हैं उनको पढ़ना था अपन को बेसिकली डेडलॉक में। तो पहली थी इग्नोरेंस। इग्नोरेंस में क्या होता है, द ऑस्ट्रिच एल्गोरिथम होती है, उसमें हम डेडलॉक को इग्नोर करते हैं और उसको एक नॉर्मल प्रॉब्लम समझ के इग्नोर करते हैं और हैप्पी रहते हैं, पेनिक नहीं होते। दूसरी पढ़ी थी हमने डेडलॉक प्रिवेंशन। तो दोस्तों दूसरी स्ट्रेटजी थी डेडलॉक प्रिवेंशन, जिसमें हमने देखा था कि जो डेडलॉक को आने के लिए जो चार नेसेसरी कंडीशन है उन कंडीशंस पे अटैक किया था हमने, ठीक है, प्रिवेंट प्रिवेंशन में। तो उसमें हमने क्या किया था, होल्डिंग, होल्ड एंड वेट पर अटैक किया था, नो प्रिएम्पशन पर अटैक किया था, सर्कुलर वेट पर अटैक किया था हमने, म्यूचुअल एक्सक्लूजन पर अटैक किया था, ठीक है। यानी हमने उन चारों जो डेडलॉक की नेसेसरी कंडीशन है जिनकी वजह से डेडलॉक आता है उन पर ऐसा सॉल्यूशन, उनमें कुछ ऐसा चेंजेस करने की कोशिश की थी जिससे डेडलॉक से डेडलॉक को हम रोक सकें, प्रिवेंट कर सकें। उसके बाद हमने पढ़ा था डेडलॉक अवॉइडेंस, थर्ड वाला। थर्ड में डेडलॉक अवॉइडेंस में हमने बैंकर्स एल्गोरिथम पढ़ी थी कि किस तरीके से रिसोर्सेज का एलोकेशन होता है, ठीक है। आज हम पढ़ने वाले हैं Deadlock Detection एंड रिकवरी। तो देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे Deadlock Detection, उसके बाद पढ़ेंगे रिकवरी, ठीक है। तो डेडलॉक को डिटेक्ट कैसे करता है सिस्टम, ठीक है, और डिटेक्ट करने के बाद होता है रिकवरी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को डिटेक्ट करना है। तो डिटेक्शन में देखिए डेडलॉक, डेडलॉक में जो डिटेक्शन होगा, डिटेक्शन एंड रिकवरी, डिटेक्शन में देखिए सामान्यतः ये होता है पूरा, और इसको देख के बहुत सारे लोग डर जाते हैं कि देखने में थोड़ा सा डरावना है और कॉम्प्लेक्स सा लगता है, इसलिए इसको देख के डर जाते हैं। डरने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इसको बहुत ही सिंपलेस्ट वे में अपन समझने की कोशिश करेंगे और बहुत ही आसानी से एक सौ एक परसेंट समझ में आएगा। बस अकेले में देखने की ज़रूरत है और एक दो बार रिवाइज करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो अपना लास्ट जो फोर्थ स्ट्रेटजी है वो कौन सी है, Deadlock Detection एंड रिकवरी। तो देखिए Deadlock Detection किसे कहते हैं, जैसा कि हम जान चुके हैं कि सिस्टम के सामने कभी भी डेडलॉक की स्थिति आ सकती है, क्योंकि डेडलॉक हमेशा क्या होता है, अनएक्सपेक्टेड होता है, ठीक है। कभी भी कोई ऐसी सिचुएशन बन सकती है जहाँ पर डेडलॉक अपने सिस्टम में आ सकता है। सामान्यतः डेडलॉक को डिटेक्ट करने के लिए Operating system को करंट रिसोर्स एलोकेशन का पता होना चाहिए। तो देखिए डेडलॉक तभी सिस्टम डिटेक्ट कर पाएगा जब सिस्टम को पता होना चाहिए कि सिस्टम के अंदर किस तरीके से रिसोर्सेज का एलोकेशन हो रहा है, कौन सी प्रोसेस को कौन सा रिसोर्स। तो देखो सिस्टम को ये पता होना चाहिए कौन सी, कौन से रिसोर्स को कौन सी प्रोसेस ने होल्ड कर रखा है, ठीक है, और या फिर कौन सी प्रोसेस कौन से रिसोर्स के लिए वेट कर रही है। ठीक है, ये दो चीज़ें पता होगी तभी तो वो डिटेक्ट कर पाएगा कि डेडलॉक आ रहा है सिस्टम में कि नहीं आ रहा है। तो वही मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि Operating system को रिसोर्स एलोकेशन के बारे में पता होना चाहिए सिस्टम के अंदर कि कौन सी प्रोसेस ने कौन सा रिसोर्स होल्ड कर रखा है, साथ ही कौन सी प्रोसेस कौन से रिसोर्स का वेट कर रही है, जो मैंने अभी आपको रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ से बताया था। फिर सिस्टम पता लगा लेता है तो फिर एल्गोरिथम होती है, उस एल्गोरिथम के जरिए डेडलॉक का डिटेक्शन करते हैं। ठीक है, लेकिन एल्गोरिथम का जो सॉल्यूशन है उसको बाद में पढ़ेंगे, वो रिकवरी में आएगा। अभी डिटेक्शन पढ़ रहे हैं अपन, बस डिटेक्ट करना है, डेडलॉक आ रहा है आने दो, फिर हमें पता लगाना है कि वो डेडलॉक आएगा कि नहीं आएगा। ठीक है, तो Deadlock Detection में हम सबसे पहले डिटेक्ट करेंगे कि सिस्टम में डेडलॉक है कि नहीं है। तो Deadlock Detection की दो टेक्निक हैं। पहली है deadlock detection with one resource of single type, single resource के साथ। Deadlock detection with multiple resource of single type, बहुत सारे रिसोर्स एक ही टाइप के बहुत सारे रिसोर्स के रिसोर्सेज के साथ। ठीक है, तो सिंगल वाला पढ़ते हैं सबसे पहले। देखिए ये सिंगल वाला है पहला, इसमें क्या है, deadlock detection with one resource of single type. इस Deadlock Detection टेक्निक में डेडलॉक को डिटेक्ट करने के लिए रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ में साइकिल को फाइंड किया जाता है। मैंने ये चीज़ आपको पहले ही बताई थी कि कहीं पर भी ऐसी साइकिल बन रही है, ये प्रोसेस है, ये प्रोसेस है, ये प्रोसेस है, और ये साइकिल सी बन गई है, एक चेन बन गई है, एक श्रृंखला बन गई है, और ये आपस में आगे नहीं बढ़ रही, तो इसका मतलब क्या है, वहाँ पे डेडलॉक है। तो सबसे पहले जो रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ है यही तो होते हैं। देखो इसमें स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब क्या है, रिसोर्स है, और सर्किल का मतलब क्या है, प्रोसेस है। तो इसमें देखिए ये स्क्वायर है, ये सॉरी ये स्क्वायर है, इसका मतलब ये रिसोर्स है, ये सर्किल है, इसका मतलब ये प्रोसेस है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ में कि इस सर्किल को क्या बोलते हैं और इस स्क्वायर को क्या बोलते हैं। सर्किल को प्रोसेस बोलते हैं और स्क्वायर को क्या बोलते हैं, हम रिसोर्स बोलते हैं। ठीक है, और रिसोर्स से अगर एरो जा रहा है प्रोसेस की तरफ तो इसका मतलब क्या है, ये रिसोर्स प्रोसेस ए ने ले रखा है। और अगर ए से रिसोर्स की तरफ जा रहा है, ये मान लीजिए ये रिसोर्स है और ए से एरो किसकी तरफ जा रहा है, तो ये इसका मतलब क्या है, ये रिक्वेस्ट कर रही है इसको, यानी वेट कर रही है इस रिसोर्स का। ठीक है, तो रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ में पढ़ना पढ़ाना भी सिखा दिया मैंने कि रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ को अपन कैसे पढ़ते हैं। ठीक है, यानी ये सर्किल और ये स्क्वायर तो हमें पता है कि प्रोसेस होती है और ये रिसोर्स होता है, लेकिन ये एरो कभी इधर से इधर की तरफ जा रहा है, कभी इधर से इधर की तरफ जा रहा है, यानी कभी रिसोर्स से प्रोसेस की तरफ जा रहा है, कभी प्रोसेस से रिसोर्स की तरफ जा रहा है। इन दोनों का अलग अलग मीनिंग होता है, तो मीनिंग मैंने बता दिया आपको। ठीक है, तो इसमें देखिए ये साइकिल है, ठीक है, इस साइकिल का मतलब क्या है, यहाँ पे डेडलॉक है। तो सिंगल टाइप के जो रिसोर्सेज होते हैं उनमें Deadlock Detection के लिए सबसे पहले क्या फाइंड किया जाता है, साइकिल्स को। जैसा कि आप आर ए जी डायग्राम में देख देख सकते हैं, आर ए जी का मतलब है रिसोर्स एलोकेशन ग्राफ। यहाँ सिस्टम के विभिन्न रिसोर्सेज को आर ए जी ग्राफ में दर्शाया गया है। तो Operating system ये डिटेक्ट करने की कोशिश करेगा कि क्या इसमें कोई साइकिल प्रेजेंट है। तो यहाँ पे देखिए Operating system क्या डिटेक्ट करेगा कि यहाँ पे कोई साइकिल प्रेजेंट है। ठीक है, अब ग्राफ को गौर से देखिए, ग्राफ में process D, process E, process G के बीच में साइकिल प्रेजेंट है।
इस, इस सर्कल पे चलिए और इसमें देखिए प्रोसेस कहाँ कहाँ पे है। तो मैंने बताया था राउंड सर्कल वाली होती है प्रोसेस, तो एक तो ये रही प्रोसेस, एक ये रही प्रोसेस, एक ये रही प्रोसेस, ठीक है। यानी डी, ई और जी, यहाँ पे तीन प्रोसेस हैं इस साइकिल में, ठीक है। यानी साइकिल में प्रोसेस ढूंढनी है तो सर्कल देख लीजिए, एक दो तीन, डी ई जी, ठीक है। तो तीन प्रोसेस हैं और इन तीनों प्रोसेसों के बीच में साइकिल प्रेजेंट है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे डेडलॉक है, ठीक है। तो यहाँ पे तो हमने देख लिया कि सिंगल रिसोर्सेज के साथ किस तरीके से डेडलॉक अपन डिटेक्ट करते हैं। अगर साइकिल होगी तो इसका मतलब डेडलॉक है। ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है कि Deadlock Detection अगर one resource of single type में करना है तो साइकिल को फाइंड आउट करना होता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि साइकिल फाइंड आउट, यहाँ पे साइकिल प्रेजेंट है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे डेडलॉक है। दूसरी तरफ अगले ग्राफ को गौर से देखिए, यहाँ पर कई processes A D F C एक साथ साइमल्टेनियसली रिसोर्स एस को पाने के लिए रिक्वेस्ट कर रही हैं। यहाँ पे देखिए ये हमारा कोई रिसोर्स है एस, ठीक है। तो इस रिसोर्स को पाने के लिए ए सी डी एफ ये चार प्रोसेस कोशिश कर रही हैं इस रिसोर्स एस को पाने के लिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे ये क्या है अपना रिसोर्स एस, और ये सर्किल में क्या है, प्रोसेस हैं चार। तो एक ये सब क्या चा, क्या चाह रही हैं, इस रिसोर्स को पाने के लिए रिक्वेस्ट कर रही हैं। तो हम यहाँ पर ये नहीं कह सकते ये डेडलॉक स्टेट में है। अब ये मत कह देना कि सर यहाँ पे ये साइकिल बन रही है एक तरीके से तो ये डेडलॉक स्टेट में नहीं है। भैया यहाँ पे सर ये किसी भी डेडलॉक स्टेट नहीं बोलेंगे इसको। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि यहाँ पर रिसोर्स एस को सभी प्रोसेसेस के लिए एलोकेट करने का सीक्वेंस प्रेजेंट है। देखिए यहाँ पर सीक्वेंस कैसे प्रेजेंट है, ये डेडलॉक नहीं है। यहाँ पर अगर कोई बोलेगा कि ये डेडलॉक है तो डेडलॉक नहीं है। क्यों नहीं है? जैसे पहले रिसोर्स एस को पाने के लिए ए को एलोकेट किया जा सकता है। देखिए ये कोई प्रोसेस है, ये कोई रिसोर्स है। मैंने बताया कि अगर कोई प्रोसेस से रिसोर्स की तरफ एरो आया तो इसका मतलब क्या है कि इसने इसको पाने के लिए, रिसोर्स को पाने के लिए प्रोसेस ने क्या किया है, रिक्वेस्ट किया है। अगर ये ऐसे होता तो इसका मतलब क्या है, ये एलोकेट हो चुका है इसको, प्रोसेस को, ये रिसोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो इसको ए सी और डी एफ को आप देख रहे हो, सबके एरो किसकी तरफ आए हैं, रिसोर्स एस की तरफ आए हैं। तो इसका मतलब क्या है, इन सबको ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं रिसोर्स एस को पाने के लिए, ठीक है। तो क्या यहाँ पर डेडलॉक की सिचुएशन बन सकती है? नहीं बन सकती। क्यों नहीं बन सकती? सबसे पहले ये जो रिसोर्स है एस, इसको ए को एलोकेट कर किया जा सकता है। मान लीजिए ये चारों रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अब ए को दे देते हैं हम, ठीक है। तो ए कुछ समय के लिए इसको यूज़ करेगा और फिर रिलीज़ कर देगा। अब कौन आया, अब सी को दे दिया, सी, सी ने इसको यूज़ किया फिर रिलीज़ कर दिया। अब हमने इसको एफ को दे दिया, एफ ने इसको यूज़ किया फिर रिलीज़ कर दिया। फिर हमने इसको डी को दे दिया, डी ने इसको यूज़ कर लिया और रिलीज़ कर दिया। तो इसका मतलब यहाँ पे डेडलॉक नहीं है, ठीक है।
तो यही बता रहा था, हर साइकिल को देख के डेडलॉक मत कर देना, वहाँ पे देखना भी पड़ता है, ठीक है। तो ये कुछ पैनिक नहीं है, इंपॉर्टेंट भी नहीं है। देखो सबसे ज़्यादा पैनिक और इंपॉर्टेंट क्या है उस पर चलते हैं। दूसरा वाला है जो अपना स्ट्रेटजी Deadlock Detection का, वो क्या है, deadlock detection with multiple resource of single type. जब हमारे पास एक जैसे एक से अधिक रिसोर्सेस होते हैं, जैसे मेरे पास यहाँ पर टेप ड्राइव हैं चार, चार प्लॉटर हैं, तीन स्कैनर हैं, एक सीडी रोम है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, एक ही टाइप के एक से अधिक रिसोर्सेज हैं मेरे पास। टेप ड्राइव एक ही टाइप के कितने हैं, चार, प्लॉटर एक ही टाइप के कितने हैं, दो, स्कैनर कितने हैं, तीन, सीडी रोम कितने हैं, एक, और भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे बस मल्टीपल रिसोर्सेज के साथ अपने क्या करना है, Deadlock Detection करना है। मान लीजिए हमारे पास ऐसा सिस्टम है जिसमें एक ही टाइप के एक से ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, तो वहाँ पर हमको डेडलॉक डिटेक्ट करने के लिए दूसरी टाइप की एल्गोरिथम की आवश्यकता होगी। इसको समझने के लिए नीचे दिए गए डायग्राम पर गौर फरमाइए। तो यहाँ पे हमने गौर फरमा लिया है। तो यहाँ पे हमने देखा कि हमारे पास एक ही टाइप के इतने रिसोर्सेस हैं और हमारे पास तीन प्रोसेस हैं, P one, P two, P three, ठीक है, P one, P two and P three, तीन प्रोसेस। और इसको बोलते हैं करंट एलोकेशन मैट्रिक्स। यानी मैट्रिक्स तो आप जानते ही हो, आपने पढ़ी होंगी इंजीनियरिंग में, है ना, आपने बीटेक बीसीएम पढ़ी होंगी, ये मैट्रिक्स क्या होती हैं। तो देखिए यहाँ पर हम देख रहे हैं process P one, P two, P three के लिए मैट्रिक्स है। ये तो पहली वाली जो रो है वो उसका मतलब क्या है, ये वाली जो रो है ये किसके लिए है, ये पी वन के लिए है। अगली वाली रो है वो किसके लिए, पी टू के लिए। अगली वाली रो किसके लिए, पी थ्री के लिए, ठीक है। तो अब मैं इसको हटा के यहाँ से दिखाता हूँ आपको। यानी प्रोसेस पी वन को ये देखिए करंट एलोकेशन मैट्रिक है, यानी इतने रिसोर्सेस इसमें से इसमें से इतने रिसोर्सेस यहाँ पर एलोकेट हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पी वन को देखते हैं और देखो ये जो पहला वाला कॉलम है ये टेप ड्राइव का है, दूसरा वाला कॉलम है ये प्लॉटर का है, तीसरा वाला कॉलम है ये स्कैनर का है, चौथा वाला कॉलम है वो सीडी रोम का है, ठीक है। और जो पहली वाली रो है ये प्रोसेस पी वन की है, ये दूसरी वाली रो है ये प्रोसेस पी टू की है, ये तीसरी वाली रो है ये प्रोसेस पी थ्री की है, ठीक है। अब देखो process P one, P one ने पी वन को क्या एलोकेट हुआ है, जीरो, क्या टेप ड्राइव, पहले नंबर पर क्या है टेप ड्राइव, तो इसको जीरो अलर्ट हुआ है। दूसरे नंबर पर क्या है प्लॉटर, दूसरे नंबर पर क्या है प्लॉटर, तो प्लॉटर भी इसको जीरो एलोकेट हुआ है। तीसरे नंबर पर क्या है स्कैनर, तो स्कैनर कितना अलॉट हुआ है इसको वन। इसका मतलब क्या हुआ, अब यहाँ स्कैनर कितने रह जाएंगे टू, थ्री की जगह कितने रह जाएंगे अब स्कैनर यहाँ पर टू, क्योंकि एक कहाँ चला गया पी वन के पास। अगला है C D ROM, C D ROM कितने एलोकेट हुए हैं इसको जीरो। तो प्रोसेस वन को सिर्फ क्या मिला है, एक स्कैनर मिला है, ठीक है। तो इस, इस चारों में से टेप ड्राइव, प्लॉटर, स्कैनर और इनकी क्वांटिटी में से सिर्फ क्या कम हो गया है, एक स्कैनर कम हो गया है जो प्रोसेस पी वन को मिला है, ठीक है। अब देखिए पी टू को, पी टू को देखने पर हम देख सकते हैं कि पी टू को क्या एलोकेट हुआ है टू, टू का मतलब ये पहला वाला कॉलम किसका है टेप ड्राइव का, तो इसको फोर में से क्या अलॉट हो गए टू टेप ड्राइव अलोकेट हो गए। तो यहाँ पे अब टेप ड्राइव कितने बचे टू, ठीक है।
और स्कैनर देखो पहली वाली प्रोसेस ने एक ले लिया था, तो स्कैनर भी कितने बचे थे, टू, ठीक है। और ये भी कितने प्लॉटर तो एज इट इज़ है टू, सी डी रोम भी एज इट इज़ वन है, ठीक है। और इसने आगे देखा तो आगे इसको प्लॉटर कितने अलॉट हुए हैं, जीरो, और इसको स्कैनर कितना अलॉट हुआ है, जीरो, यानी इसको स्कैनर भी अलॉट नहीं हुआ, प्लॉटर भी अलॉट नहीं हुआ। फिर आगे देखते हैं तो इसको अगला वाला जो लास्ट वाला है वो किसका है, सी डी रोम का। तो सी डी रोम कितना अलोकेट हुआ है इसको, वन। तो सी डी रोम अब कितने हो गए, एक ही था हमारे पास और वो हमने यहाँ दे दिया तो जीरो हो गए हमारे पास, ठीक है। अब देखिए पी थ्री, पी थ्री को जीरो क्या अलॉट हुआ है, टेप ड्राइव। प्लॉटर कितना अलॉट हुआ है, वन। तो प्लॉटर अब हमारे पास टू थे तो एक अलॉट हो गया, तो अब कितना बचा, वन। अगर आगे चलिए, आगे देख रहे हैं स्कैनर, स्कैनर ये इसको पी थ्री को कितने अलोकेट हुए हैं, टू, तो हमारे पास टू ही थे, टू यहाँ अलॉट कर दिए तो कितने बचे, जीरो बचे हमारे पास। अगला देखिए सी डी ड्राइव, इसको कितनी अलॉट हुई है, जीरो, वैसे भी हमारे पास जीरो थी तो ये जीरो ही है। अब देखो इसको दूसरे तरीके से, हमारे पास चार टेप ड्राइव थी, ठीक है, और ये टेप ड्राइव का कॉलम है, देखा हमने only two tape drive use हुई है, टू हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है भैया। अगला देखिए, अगला वाला कॉलम किसका है, प्लॉटर का। प्लॉटर दे हमारे पास कितने, टू। अलोकेट कितने हुए इसमें, प्रोसेस पी वन को नहीं हुआ, पी टू को भी नहीं हुआ, पी थ्री को एक अलॉट हुआ, तो हमारे पास कितने बचे, वन। अगला चलिए भैया, तीसरा कॉलम किसका है, स्कैनर का। स्कैनर में देखें हम, प्रोसेस पी वन को एक अलोकेट हुआ है, प्रोसेस पी टू को नहीं हुआ है, प्रोसेस पी थ्री को टू अलॉट हुए हैं। इसका मतलब अब हमारे पास स्कैनर तीन थे, तीनों अलोकेट हो गए, क्योंकि एक इसको, दो इसको, तीनों यहाँ पे अलोकेट हो गए, तो हमारे पास स्कैनर कितने बचे, जीरो। सी डी रोम देखिए भैया, एक है हमारे पास, सी डी रोम का कॉलम कहाँ है, ये वाला है। इसमें देखा प्रोसेस पी वन को जीरो अलोकेट हुआ है, प्रोसेस पी टू को वन अलोकेट, थ्री को जीरो। इसका मतलब एक ही था हमारे पास, एक यहाँ अलोकेट हो गया पी टू को, तो इसका मतलब जीरो। तो हमारे पास क्या बचा है, दो तो टेप ड्राइव बचे हैं, एक प्लॉटर बचा है, स्कैनर पूरे यूज हो गए, जीरो बचे हैं, सी डी रोम जीरो बचा है, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है आपको। अब देखिए अभी वाला जो इतने रिसोर्सेज तो थे हमारे पास, इतने हमने अलोकेट कर दिए, यही तो था। और बच्चे कितने थे हमारे पास, अभी हमने बचा के देखे थे, तो हमारे पास टू तो टेप ड्राइव बची थी, वन प्लॉटर बचा था, जीरो स्कैनर बचे थे और जीरो सी डी रोम बचे थे। यानी इतने रिसोर्स थे, इतने हमने यहाँ यूज़ कर लिए और इतने हमारे पास बचे हैं, ठीक है। सिंपल, डरना नहीं है इसको देख के, सिंपल है बिल्कुल। अभी मैंने बताया है चार टेप ड्राइव थे, चार में से दो यहाँ यूज़ हो गए, तो हमारे पास बचे कितने, दो। प्लॉटर टू थे यहाँ पे, एक यूज़ हो गया यहाँ पे, देखो जीरो जीरो वन, यानी एक यूज़ हो गया, बचा कितना, एक। स्कैनर तीन थे हमारे पास, एक यहाँ यूज़ हो गया, दो यहाँ यूज़ हो गए, यानी तीनों के तीनों यूज़ हो गए, जीरो बचे हमारे पास। सी डी रोम एक है हमारे पास, जीरो वन वन, यानी एक था वो एक यहाँ यूज़ हो गया प्रोसेस पी टू में, हमारे पास कितने बचे, जीरो।
सिंपल है, यहाँ तक समझ में आ गया। यानी ये वाली एग्जिस्टिंग रिसोर्स वेक्टर समझ में आ गई, करंट एलोकेशन समझ में आ गया, रिसोर्स जो अवेलेबल हैं अभी हमारे पास वो समझ में आ गए कि ये कितने अवेलेबल हैं। यानी हमारे पास कुल रिसोर्सेस इतने थे, उसमें से इतने प्रोसेस P1, P2, P3 को हम एलोकेट कर चुके हैं और इतने हमारे पास बचे हैं। ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को। अब देखिए ये जो बचे हैं इनमें से इनकी पूर्ति करनी है जो और मांग रही हैं ये प्रोसेस, यानी P1 को और क्या चाहिए, P2 को और क्या चाहिए, P3 को और क्या चाहिए, इतने एलोकेट होने के बाद भी। ठीक है, तो यहाँ पे अब गौर से देखिए, थोड़ा सा दिमाग सेंटर में रख के, कि प्रोसेस P1 को, यानी ये वाली लाइन किसकी है P1 की, ये वाली लाइन किसकी है रॉ P2 की, ये वाली किसकी है P3 की, ये किसकी कॉलम है टेप ड्राइव की, ये किसकी है प्लॉटर की, ये किसकी है स्कैनर की, ये किसकी है CD रोम की। ठीक है, यानी रॉ कॉलम समझ लो पहले। ठीक है, अब देखिए इसको इतनी रिक्वेस्ट मैट्रिक्स ये रही, रिक्वेस्ट मैट्रिक्स का मतलब है कि इतनी पहली मैट्रिक्स जो एलोकेट हो चुकी है उसके अलावा इतनी और चाहिए। ठीक है, तो क्या इनसे पूर्ति हो सकती है बैंकर्स एल्गोरिथम की जरा? बिल्कुल बिल्कुल बैंकर्स एल्गोरिथम की तरह क्या इन बचे हुए जो हमारे पास ये बचे हुए रिसोर्स हैं, क्या इनसे जो रिक्वेस्ट कर रही हैं ये पूर्ति हो सकती है क्या रिक्वेस्ट की? अगर पूर्ति हो सकती है तो इसका मतलब देयर इज़ नो डेडलॉक, अगर पूर्ति नहीं हो रही है इसका मतलब डेडलॉक है। तो वन बाई वन हम देखें, प्रोसेस P1 को एलोकेट करके देखते हैं। हमारे पास बचे कितने हैं, टेप ड्राइव टू, P1 ने कितने मांगे टू। ठीक है भैया, मिल जाएंगे आराम से। आगे चलिए, प्लॉटर इसको जीरो चाहिए, जीरो रिक्वेस्ट किया है, स्कैनर भी जीरो रिक्वेस्ट किए हैं इसने, सी डी रोम एक रिक्वेस्ट किया है। तो भैया इसको हमने टेप ड्राइव तो दो थे हमारे पास दे दिए, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि इसको सी डी रोम एक चाहिए, लेकिन हमारे पास सी डी रोम कितनी है ज़ीरो। इसका मतलब ये इसको हम इसकी पूर्ति नहीं कर सकते, इसको सेटिस्फाई नहीं कर सकते हम। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इस प्रोसेस P1 को वेट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा रिसोर्सेज के लिए। ठीक है, अब चलिए प्रोसेस P2 पर। तो ये रही हमारी प्रोसेस P2 और प्रोसेस P2 यहाँ पे आएगी। ठीक है, अब देखिए प्रोसेस P2 को टेप ड्राइव कितने चाहिए वन, हमारे पास कितने हैं टू, यानी हम इसको दे सकते हैं एक टेप ड्राइव, इसकी पूर्ति कर सकते हैं टेप ड्राइव की। अगला देखिए, अगली डिमांड क्या है, इसकी रिक्वेस्ट क्या है अगली, प्लॉटर, प्लॉटर कितने हमारे पास एक, इसको कितने चाहिए जीरो, यानी कोई दिक्कत नहीं है। अगला स्कैनर कितने हमारे पास जीरो, लेकिन इसको स्कैनर कितने चाहिए वन, लेकिन स्कैनर कितने हमारे पास जीरो। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हम इसकी पूर्ति नहीं कर सकते, इसको सेटिस्फाई नहीं कर सकते, नहीं कर सकते इसकी रिक्वेस्ट को। और ये प्रोसेस भी क्या करेगी, वेट करेगी। क्या करेगी, वेट करेगी। ठीक है, यानी प्रोसेस P1 की पूर्ति नहीं हुई थी, उसने भी, उसको भी वेट करना पड़ेगा, यानी वो अपने एग्जीक्यूशन को कंटिन्यू नहीं कर सकती।
प्रोसेस P2 को पूर्ति नहीं हुई रिक्वेस्ट की, रिसोर्स रिक्वेस्ट की पूर्ति नहीं हुई, जितने रिसोर्स उसको चाहिए एग्जीक्यूशन कंटिन्यू करने के लिए उतने वहाँ पे कंडीशंस नहीं मिल पाई, उसको रिसोर्सेज नहीं मिल पाए, तो उसकी भी फॉल्स हो गई, यानी उसको भी पूर्ति नहीं कर सकते। ठीक है, अगला देखते हैं प्रोसेस P3। तो प्रोसेस P3 ये रही और प्रोसेस P3 यहाँ पे आ गई। प्रोसेस P3 को टेप ड्राइव चाहिए दो, तो दो हैं हमारे पास, दे सकते हैं हम इसको। चलो ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई है। अगला है प्लॉटर वन अवेलेबल है हमारे पास, इसको प्लॉटर चाहिए वन, ठीक है, यानी हम इसको प्लॉटर भी दे सकते हैं। एक प्लॉटर मांगा है, प्लॉटर भी दे सकते हैं। स्कैनर इसको जीरो चाहिए, वैसे भी हमारे पास जीरो था। सी डी रोम भी नहीं चाहिए इसको क्योंकि हमारे पास जीरो था, इसको भी जीरो। इसका मतलब यहाँ पे यहाँ पे साइकिल नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे डेडलॉक नहीं है। अगर यहाँ पर, अगर यहाँ पर अपन क्या करते, अगर मैं यहाँ पर एक स्कैनर और डिमांड कर देता, ठीक है, मान लीजिए मैं सपोज यहाँ पे एक स्कैनर और डिमांड कर देता हूँ कि एक स्कैनर और चाहिए, तो यहाँ पे देखिए टेप ड्राइव कितने हैं, दो मिल जाएंगे इसको, दो में से दो अवेलेबल है हमारे पास, दे देंगे। प्लॉटर कितने चाहिए इसको, वन, तो यहाँ पे एक प्लॉटर दे देंगे हम आसानी से इसको। अगला देखिए इसको स्कैनर कितने चाहिए, वन, लेकिन हमारे पास कितना है, ज़ीरो। तो पहली वाली भी सेटिस्फाई नहीं थी, प्रोसेस वेट कर रही थी, दूसरी भी वेट करती और तीसरी भी वेट करती, तो इसका मतलब क्या था, यहाँ पे डेडलॉक था। ठीक है, अब यहाँ पे डेडलॉक नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि थर्ड वाली जो प्रोसेस है उसकी पूर्ति हम कर सकते हैं। और अगला दिमाग घुमाइए, फिर बाकी की पूर्ति कैसे हो जाएगी, वो ऐसे हो जाएगी कि ये अपने रिसोर्सेज को रिलीज़ करेगी। बैंकर्स एल्गोरिथम में क्या होता था, ये फिर अपने रिसोर्सेज को रिलीज़ करेगी, ये अपने रिसोर्सेज को रिलीज़ करेगी, है ना। रिसोर्स रिलीज़ करेंगे तो फिर रिसोर्स अवेलेबल हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो कि रिसोर्स रिलीज़ करने के बाद भी अगर मान लीजिए इसने ये दो थे यहाँ पे अवेलेबल थे दो, और इसने यूज़ कर लिए और यूज़ करने के बाद इसने रिलीज़ कर दिए, तो वापस यहाँ पे दो हो गई। यहाँ पे प्लॉटर एक था तो एक इसने यहाँ पे दे दिया प्लॉटर, और वो प्लॉटर भी एक हो गया वापस। लेकिन क्या इन दोनों की चेन टूटेगी, बताओ? क्योंकि देखो प्रोसेस P1 और P2 को देखो, P1 को एक चाहिए क्या, सी डी रोम, लेकिन P2 को ऑलरेडी वहाँ पे सी डी रोम एलोकेट हो चुका है, तो ये यहाँ पे फंसी हुई है। ठीक है, और P2 को देखिए, P2 को एक क्या चाहिए, टेप ड्राइव, तो टेप ड्राइव तो हमारे पास दो हैं, दे देंगे एक, लेकिन इसको एक स्कैनर भी चाहिए, स्कैनर हमारे पास तो जीरो है। क्यों है जीरो? क्योंकि स्कैनर ऑलरेडी P1 ने और P3 ने ले रखा है। तो P3 तो मान लो कंप्लीट हो गई, तो ये टू स्कैनर यहाँ पे रिलीज़ कर देगी, रिलीज़ कर देगी तो यहाँ पे स्कैनर कितने हो जाएंगे, टू, तो यहाँ पे से एक स्कैनर दे देंगे, तो इसका मतलब ये डेडलॉक से बाहर निकल जाएगी। ठीक है, अब क्या बचा हमारे पास, प्रोसेस ए, तो प्रोसेस ए में देखिए हमारे इसको क्या चाहिए, प्रोसेस ए को टू टेप ड्राइव चाहिए, तो टेप ड्राइव तो हमारे पास टू है, दे देंगे इसको। फिर इसको एक क्या चाहिए, सी डी रोम, लेकिन सी डी रोम किसने ले रखा था पहले, पी टू ने, लेकिन पी टू तो निकल गई ना बाहर, तो ये भी इसको मिल जाएगा, यानी यहाँ पे डेडलॉक है ही नहीं, ठीक है। यानी ये एक चेन टूट तोड़ देगा साइकिल को, तो इसकी भी चेन टूट जाएगी, इसकी भी चेन टूट जाएगी, थोड़ा सा दिमाग घुमाओ, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ सीक्वेंशियल हो रहा है। तो दोस्तों I hope कि आपको समझ में आ गया होगा Deadlock Detection सिंगल रिसोर्स के साथ कैसे किया, मल्टीपल रिसोर्स के साथ कैसे किया। सिंगल रिसोर्स में हम क्या करते हैं, साइकिल को फाइंड आउट करते हैं। मल्टीपल रिसोर्सेज में हमारे पास क्या होती हैं, मैट्रिक्स होती हैं। मैट्रिक्स में हम देखते हैं सबसे पहले हमारे पास रिसोर्स वेक्टर होता है, जिसमें मल्टीपल रिसोर्सेज दे रखे होते हैं कि कितने रिसोर्सेज हमारे सिस्टम में हैं। और दूसरे में होता है प्रोसेस होती हैं, और प्रोसेस के साथ कौन सी प्रोसेस को करंट एलोकेशन, यानी इनमें से इनमें से कितने दे चुके हैं हम इनको, कितने बचे हैं हमारे पास, कितने और चाहिए, ठीक है। और फिर इसमें हम डाल डाल के देखते हैं कि क्या यहाँ पे डेडलॉक है। पी वन की रिक्वेस्ट को देखते हैं पहले डाल डाल के रिसोर्सेज के साथ, फिर पी टू को देखते हैं, फिर पी थ्री को देखते हैं, ठीक है। और कहीं भी अगर चेन टूट रही है तो एक चेन से फिर रिसोर्स रिलीज होते हैं, तो बाकी अदर प्रोसेसेस के लिए वो अवेलेबल हो जाते हैं, तो चेन टूट जाती है। अगर आप लोगों की समझ में ये टॉपिक आ गया होगा तो that's very wonderful and fantastic, है ना, अनबिलीवेबल है कि आप सब लोगों की मैं बड़ी आसानी से समझ में आ गया। वरना आप लोग मुझे बताना, मैं इसको फिर दोबारा आपको समझा दूंगा। इसी के साथ मिलता हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए study hard, best of luck.